Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Hindi का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन ही पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन, सविता पत्र लिखती होगी, इसमें प्रयुक्त काल आपको बताना है कि इस वाक्य में कौन सा काल है। तो यहाँ पर आपका संदिग्ध वर्तमान काल है। दूसरा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्रिया के जिस रूप से वर्तमान काल क्रिया के होने या करने का शक हो तो वहां पर आपका संदिग्ध वर्तमान काल होता है। ठीक है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। छत्रसाल दशक निम्नलिखित में से किस कवि की रचना है? छत्रसाल दशक निम्नलिखित में से किस कवि की रचना है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका कवि भूषण। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। कोठी वाला रोबे, छप्पर वाला शोभे, उपयुक्त पंक्तियों में आपको बताना है कि मुहावरे का सही अर्थ क्या है। तो इस मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? बहुत अधिक धन चिंता का कारण बनता है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दिए गए विकल्पों में आशुतोष का समानार्थी शब्द आपको बताना है कि आशुतोष का समानार्थी शब्द क्या होगा। तो आशुतोष का समानार्थी शब्द हो जाएगा आपका शिव। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। मखमल के झूले पड़े हाथी सा टीला, पंक्ति में सा क्या है? सा शब्द जो है वो क्या है? तो सा शब्द जो है वो एक वाचक शब्द है। क्या सर? वाचक शब्द। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। वाचक शब्द वे शब्द होते हैं जिन शब्दों की सहायता से उपमा अलंकार की पहचान होती है, तो वो वाचक शब्द होते हैं। जैसे सा शब्द, सी, तुल्य, सम, जैसा, ज्यों, सरिस, ये सभी आपके वाचित वाचक शब्द कहलाते हैं। जहां बात किसी आशय से कही जाए और सु-, सुनने वाला उससे भिन्न दूसरा अर्थ लगा दे तो वहां कौन सा अलंकार होगा? तो वहां पर आपका वक्रोक्ति अलंकार होगा सर। कौन सा? वक्रोक्ति। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। धैर्यवान व्यक्ति विपत्ति में भी फिल इन the blanks नहीं होता है। जल्दी बताओ, धैर्यवान व्यक्ति विपत्ति में भी फिल इन the blanks नहीं होता है, फिल इन the blanks के स्थान पर क्या आएगा? तो धैर्यवान व्यक्ति विपत्ति में भी विचलित नहीं होता है। चौथा ऑप्शन करेक्ट। स्त्रीलिंग शब्द आपको पहचानना है, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग शब्द है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? Hindi. Hindi शब्द जो है वो आपका एक स्त्रीलिंग शब्द है। तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या होगा सर, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि भाषा जो होती है, भाषा, बोलियां और लिपि, ये सभी स्त्रीलिंग शब्द में आते हैं। हमारी सौभाग्यवती कन्या का विवाह होने जा रहा है, इस वाक्य में आपको त्रुटि सुधारने के लिए निम्नलिखित में से सही वाक्य आपको बताना है।
तो इसमें क्या आएगा सर? सौभाग्यवती की जगह आयुष्मती आएगा। हमारी आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हमारी सौभाग्य, ये तो हो गया। जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम के रूप में रंग आदि का बोध कराते हैं उन विशेषणों को कौन सा विशेषण कहते हैं? रंग रूप का विशेषण का बोध करा रहे तो वो आपका गुणवाचक विशेषण में आएगा। दिए गए विकल्पों में से अधा का विलोम शब्द क्या होगा? तो अधा का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? ऊपरी। दूसरा option correct. Next question start करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, मैं डेली बेसिस पे सुबह दस बजे फ्री स्पेशल क्लास लेता हूं। एक सुबह दस बजे और दूसरी सुबह ग्यारह बजे, दोनों ही फ्री ऑफ कॉस्ट है। Hindi की स्पेशल क्लास है। Hindi को बिल्कुल टॉपिक वाइज मैं आपको अनअकैडमी पर बिल्कुल कवर कर रहा हूं। अब आपसे ये सोच रहा होगा फ्री स्पेशल क्लास है, पता नहीं मैं कैसा पढ़ा रहा हूँ। मैं आपसे केवल इतना ही बोलूँगा सर, एक बार आप क्लास में आकर के देखो। जब आप क्लास में आकर के देखोगे तब आपको खुद पता चलेगा कितना क्वालिटी कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ। क्लास अच्छी नहीं लगे तो चले जाना, मैंने तो आपसे साफ बोला हुआ है कि क्लास पसंद ना आए डिसलाइक करना और चले जाना। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में सारी क्लासेस के आपको लिंक मिल जाएंगे। फिर भी आप क्लास तक नहीं पहुँच पा रहे हो तो मैं आपको पूरा ट्यूटोरियल बता दे रहा हूँ कि किस तरीके से आपको मेरी क्लास तक पहुँचना है। आप लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है मेरी स्पेशल क्लास लेने पे, जो रोज़ सुबह ग्यारह बजे चलती है। आप जैसे ही अनअकैडमी पर अपना अकाउंट बनाएंगे तो आपके सामने ये विंडो खुल करके आएगी, तो आपको UP triple S C search करना है। यूपी ट्रिपल एस सी या स्टेट पीसीएस में आपको ये यूपी ट्रिपल एस सी देखने को मिल जाएगा। तो हमने ये देखो, ये मिल गया यूपी ट्रिपल एस सी, तो हमने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमने Hindi को जो है वो सिलेक्ट कर लिया, हमको Hindi मीडियम से पढ़ना है। आगे की जो आपकी प्रोसेसिंग है वो यहाँ पर हो जाएगी और आपको यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी लिख करके आ जाएगा। देखो ये लिख करके आ गया यूपी ट्रिपल एस सी। अब UP triple S C category में आपको कुछ नहीं करना, आपको जाना है ये सर्च पे और यहाँ पर आपको मेरा नाम सर्च करना है। मेरा नाम है Tariq Sarwar, T A R I Q, Tariq Sarwar, ये मेरा नाम है। तो देखो मैं आपको वहां पर दिख जाऊंगा, ये दिख गया मैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप करोगे तो आपके सामने इसको आप क्लिक करोगे तो मेरी सारी क्लासेस आपके सामने आ जाएंगी, जो आगामी क्लास होंगी वो भी आ जाएंगी। देखो ये सारी क्लासेस आ गई। अभी हाल ही मैं क्लास लेकर के हटाऊँ सैंतीस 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 मिनट पहले। तो आपको मेरी क्लास देखना है, सपोज करो यही वाली क्लास देखना है, तो मैं आ, मैंने क्लिक किया। तो अब क्या करना पड़ेगा सर, आपको क्लास अनलॉक करना पड़ेगी। जैसे ही मैंने आपको क्लास में किया तो अनलॉक कोड आपको मांगा है, तो अनलॉक कोड है आपका INDIANSTUDY, जो कि हमारे चैनल का नाम है INDIANSTUDY, कहीं भी कोई भी स्पेस नहीं है ये है, और इसको हमने अनलॉक कर दिया। अब आपके सामने क्लास अनलॉक हो गई। आराम से आप क्लास का लुत्फ़ उठाइए और डेली बेसिस पे आपके पास नोटिफिकेशन भी पहुंच जाया करेगी। अब आपको समझ में अभी आ गया होगा सब कुछ, ठीक है। अब मिलते हैं, जैसे भी आपकी क्लास होगी आप उस तरीके से देख लीजिएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से दादा का बहुवचन आपको बताना है कि दादा का बहुवचन क्या होगा। तो भैया दादा का जो बहुवचन होगा वो दादा ही होगा। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। ताई का बहुवचन भी ताई होता है, मामा का भी मामा होता है, चाचा, दादा, नानी, इन सभी के बहुवचन आपके वही होते हैं जो आपके लिखे जाते हैं। नौजवान युवकों को दहेज प्रथा का विरोध करना चाहिए। इस वाक्य में अशुद्धि दूर करने के लिए निम्नलिखित में से सही वाक्य पहचानिए। कौन सा सही वाक्य है? अशुद्धि दूर करना है। चारों ही ऑप्शंस ये हैं, जल्दी बताओ। तो नौजवान युवकों को दहेज प्रथा का विरोध करना चाहिए, ठीक है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। यहाँ पर दहेज प्रथा का विरोध करना चाहिए, वही आपको यहाँ पर लिखा है, ठीक है, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इस वाक्य में सही पता क्या होगा? इस वाक्य में नौजवान और युवक दोनों का प्रयोग हुआ है, तो आप कोई भी एक का प्रयोग कर सकते हैं। नौजवान युवक, नौजवान को दहेज प्रथा का विरोध करना चाहिए या युवकों को दहेज प्रथा का विरोध करना चाहिए, तो इसलिए स्लैश लगा हुआ है, कोई भी एक वर्ड का प्रयोग कर सकते हैं। एक तो करेला आप तीता दूजा नीम चढ़ा, इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? तो इस लोकोक्ति का सही अर्थ हो जाएगा बुरे का और बुरे से संग होना, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि कौन सा जोड़ा जो है वो सही है, वो आपको चुनना है, जल्दी बताइए। इंद्रचंद जोशी पर्दे की रानी, बिल्कुल ठीक, जो पर्दे की रानी रचना है ये आपकी इंद्रचंद जोशी की ही है, पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्री कृष्ण के अनेक गुणों को, गुणों का फिल इन द ब्लैंक्स कवि ने अपनी इस फिल इन द ब्लैंक्स में किया है। दोनों फिल इन द ब्लैंक्स के स्थान पर आपको सूटेबल वर्ड बताना है। श्री कृष्ण के अनेक गुणों का वर्णन कवि ने अपनी इस कविता में किया है, तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। दिए गए विकल्पों में से आंशिक शब्द क्या दर्शाता है? आंशिक शब्द क्या दर्शाता है? तो आंशिक शब्द जो है वो एक विशेषण का रूप दर्शाता है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। लखनऊ, अयोध्या, प्रयागराज, सीतापुर, सुल्तानपुर, बस्ती, प्रतापगढ़ क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है? जल्दी बताइए सर, दो ही ऑप्शंस देख लो, इसी में काम हो जाएगा। तो कौन सी बोली बोली जाती है? अवधी बोली बोली जाती है सर यहाँ पर, पहला ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से इंदिरा शब्द का समानार्थी शब्द आपको बताना है कि इंदिरा शब्द का समानार्थी शब्द क्या है। तो इंदिरा शब्द का समानार्थी शब्द है आपका लक्ष्मी, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। थाली का बैगन होना इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? जल्दी बताइए। थाली का बैगन होना इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा अस्थिर मति का व्यक्ति होना, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। अगे को काव आंगन के पार द्वार के लिए कौन सा पुरस्कार मिला? जल्दी बताइए। तो इसके लिए उनको कौन सा पुरस्कार मिला? साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ चौंसठ में मिला था। इतना डीपली पूछा नहीं जाएगा, बता दिया जानकारी के लिए। गरीब शब्द का बहुवचन क्या होगा?
गरीब शब्द का बहुवचन, तो गरीब शब्द का बहुवचन हो जाएगा गरीब लोग। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जैसे स्त्री का बहुवचन होगा स्त्री जन, गुरु का होगा गुरु जन, गरीब का गरीब लोग, अधिकारी का बहुवचन होगा अधिकारी वर्ग। तो उसमें कुछ विशिष्ट शब्द प्रयोग करके उनका बहुवचन बनाया जाता है। षड्यंत्र शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? तो षड्यंत्र शब्द का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? पुंसत्व, यानी कि तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि जीवन में हास्य का महत्व इसलिए है क्योंकि वह जीवन को क्या देता है? हास्य यानी कि हंसना, क्योंकि वो जीवन को क्या बना देता है? जल्दी बताइए सर, जीवन को सरस बना देता है। दूसरा चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। उन्हें संस्कृत और अंग्रेजी ग्रंथों के कई फिल इन the blanks याद हैं, क्या याद हैं? तो उन्हें संस्कृत और अंग्रेजी ग्रंथों के कई उदाहरण याद हैं। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। अर्कजा शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? अर्कजा शब्द का पर्यायवाची, तो अर्कजा शब्द का पर्यायवाची होगा आपका यमुना। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। उन्होंने अपना यज्ञ फिल इन the blank संपन्न किया, तो उन्होंने अपना यज्ञ यथाविधि संपन्न किया। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। किस वाक्य में किस भाग में त्रुटि है? जल्दी बताइए, निम्न भाग में किस भाग में त्रुटि है? कर्मवान व्यक्ति को सफलता अवश्य मिलती है, तो किस भाग में त्रुटि है, गलती है? कर्ममान। पहले ही भाग, भाग में क्या है सर, गलती है। कर्ममान के स्थान पर कर्मवीर आएगा, कर्मवीर व्यक्ति को सफलता अवश्य मिलती है। शुद्ध शब्द यहाँ पर आपको पहचानना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, दो ऑप्शंस ये हैं और दो ऑप्शंस ये हैं। देखो चारों ऑप्शंस एक ही आ रहे हैं, चलो आ गए। तो सही आंसर हो जाएगा अधिकारियों ने कागजात की जांच की। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। चरण धरत चिंता करत चितवत चारहु ओर, सुवरन को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। तो इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इस पंक्ति में सर आपका श्लेष अलंकार है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट करेक्ट। पुराणों में सर्वाधिक प्रचलित पुराण किसे माना जाता है? जल्दी बताओ, सबसे ज़्यादा प्रचलित पुराण कौन सा है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका भागवत पुराण। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दिए गए विकल्पों में से अग्नि का विशेषण क्या होगा? अग्नि का विशेषण रूप, तो अग्नि का विशेषण रूप हो जाएगा आपका आग्नेय। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। विमाता बन गई अंधी भयावह, हुआ चंचल ना फिर भी श्याम घन वह। तो इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इस पंक्ति में आपका श्लेष अलंकार है सर। अलंकार अभी आपको पढ़ाना है, ठीक है, तो घबराना नहीं, सब पहचान लोगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूले बिसरे चित्र उपन्यास पर भगवती चरण वर्मा को किस पारितोषिक प्राप्त हुआ या किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया इन्हें? तो सही आंसर हो जाएगा आपका ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस सौ इकसठ में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारी कक्षा की प्रतियोगिता में, हमारी कक्षा की प्रतियोगिता में भाग ले रही, भाग ले रही है, इस भाग में कक्षा शब्द किस प्रकार का शब्द है?
तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा यह सदैव एक वचन शब्द है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट, बता चुका हूँ आपको। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जैसे कच्छा हो गया, भीड़ हो गया, सभा, समिति, गुच्छा, समाज, ये सभी हमेशा एक वचन के रूप में प्रयोग होते हैं। शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा। वाक्य में संज्ञा किस रूप से किस रूप में परिवर्तित हो रही है? तो संज्ञा जो है ये जातिवाचक से व्यक्तिवाचक में परिवर्तित हो रही है, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग शब्द पहचानिए। कौन सा शब्द स्त्रीलिंग शब्द है? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। तो कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सेना। सेना शब्द जो है वो एक स्त्रीलिंग शब्द है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। ठीक है, लास्ट क्वेश्चंस, और इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे क्या बताएंगे सर? कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है, निम्नलिखित में से जयशंकर प्रसाद की रचना का चयन कीजिए। और बहुत सिंपल क्वेश्चंस हैं और ये क्वेश्चंस आपका यूपी पुलिस कांस्टेबल में पूछा गया है, तो इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।